नमस्कार भाइयों, welcome है भाइयों आप सभी का एक बार फिर से। तो दोस्तों आज हम कवर करने वाले हैं इंडिया वर्सेस न्यूजीलैंड के बीच जो पहला TestMatch खेला जाएगा उसमें आज की हमारी क्या टीम रहने वाली है। सबसे पहले वीडियो में बात करेंगे दोनों टीमों की Playing XI क्या रहने वाली है, कौन कौन से खिलाड़ी इस मैच में खेलने वाले हैं और किस खिलाड़ी का बैटिंग ऑर्डर किस नंबर पर रहेगा और कौन सा बॉलर सबसे ज्यादा ओवर फेंकने वाला है। उसके बाद बात करेंगे पिच रिपोर्ट्स कैसी है, इस पिच पर कितना स्कोर्स बनता है, अगर इंडिया फर्स्ट बैटिंग करता है क्या इंडिया 400 से ज्यादा का स्कोर्स कर सकता है या इंडिया 300 के आसपास स्कोर्स कर सकता है। वहीं पर न्यूजीलैंड फर्स्ट बैटिंग करता है तो न्यूजीलैंड कितना स्कोर्स कर सकता है, क्या न्यूजीलैंड 300 स्कोर्स कर पाएगा या 300 से ऊपर का स्कोर्स कर पाएगा। बॉलर्स में किसको ज्यादा विकेट्स मिल रहे हैं इस पिच पर, स्पिनर्स को ज्यादा विकेट है या पेसर्स को ज्यादा विकेट्स है। फिर हम बात करेंगे दोस्तों दोनों टीमों की जो Playing XI है, जो Dream11 Fantasy है, उसमें हम विकेट कीपर में किसको लेकर चले, क्योंकि विकेट कीपर में चार ऑप्शन है, दो इंडिया की तरफ से, दो न्यूजीलैंड की तरफ से। अब ज्यादातर बात की जाए तो सभी लोग ऋषभ पंत को अपनी टीम में लेकर चले हैं, लेकिन राहुल और डी कॉनवे ये दो ऐसे विकेट कीपर हैं जो जेएल की टीम में आ सकते हैं। यानी कि तीन विकेट कीपर में से हम किस विकेट कीपर को अपनी टीम में लेकर चले। फिर बात करते हैं दोस्तों बैट्समैन में हम किसको लेकर चले, क्योंकि हम विराट कोहली को लें या रोहित शर्मा को लें या यशस्वी जायसवाल को लें या शुभमन गिल को लें या फिर न्यूजीलैंड की तरफ से हम टॉम लैथम को लें या ड्रायल मिचेल को लें, तो काफी ऑप्शन है बैट्समैन में। तो हमको इंडिया की तरफ से कितने बैट्समैन लेने हैं और न्यूजीलैंड की तरफ से कितने बैट्समैन लेकर चले हैं। ऑलराउंडर में दोस्तों अश्विन को लेना ही है, जडेजा को लेना ही है, क्या इनको कैप्टन वाइस कैप्टन भी कर सकते हैं? मिचेल सेंटनर को लें या ग्लेन फिलिप्स को लें या ब्रेसवेल को लें या रचिन रविंद्रा को लें। ऑलराउंडर में काफी ऑप्शन है और आज के मैच में जो ग्रैंड लीग का रास्ता जाने वाला फर्स्ट रैंक का वो ऑलराउंडर और बैट्समैन में से जाने वाला है। फिर दोस्तों बॉलर्स में किसको लें, मोहम्मद सिराज के ऊपर रिस्क लिया जा सकता है क्योंकि जसप्रीत बुमराह को तो टीम में रखना ही है। फिर दोस्तों कुलदीप यादव का काफी लो सिलेक्शन है, क्या कुलदीप यादव को टीम में रख सकते हैं? आज के मैच में कैप्टन वाइस कैप्टन कौन अच्छा हो सकता है? जो सभी कैप्टन करें, क्या हम, हम भी उसी को कैप्टन वाइस कैप्टन करें? हम भी रविंद्र जडेजा को और रविचंद्रन अश्विन को कैप्टन वाइस कैप्टन करें, या आज के मैच में भी कोई यूनिक कैप्टन वाइस कैप्टन हो सकता है? क्या हम रोहित शर्मा को कैप्टन कर सकते हैं, जायसवाल को कैप्टन कर सकते हैं, या फिर आज के मैच में विराट कोहली को कैप्टन कर सकते हैं? क्योंकि ज्यादातर चांसेस है इंडिया के ही ज्यादा खिलाड़ी लेकर चले हैं, ज्यादातर चांसेस है इंडिया की तरफ से ही कैप्टन वाइस कैप्टन करना। तो इंडिया की तरफ से कौन सा वो खिलाड़ी है जो ग्रैंड लीग विन करा सकता है? कौन से बड़े खिलाड़ी आज के मैच में फ्लॉप हो सकते हैं? क्या विराट कोहली, रोहित शर्मा फिर से फ्लॉप हो सकते हैं या आज उनका बल्ला बोल सकता है? क्या ऑलराउंडर में रविंद्र जडेजा विकेट लेस जा सकते हैं? क्योंकि TestMatch है, विकेट तो मिलेगा ही, लेकिन बहुत ज्यादा विकेट मिल पाते हैं नहीं मिल पाते हैं।
जसप्रीत बुमराह कितने विकेट्स निकालेंगे, क्या जसप्रीत बुमराह को भी हम कैप्टन वाइस कैप्टन करा सकते हैं? ये सारी बातें हम वीडियो में करने के बाद ग्रैंड लीग की टीम बनाने वाले हैं, स्मॉल लीग की टीम बनाने वाले हैं और मिनी जीएल में किन खिलाड़ियों को लेकर चला वो बात करने वाले हैं। इस मैच में दोस्तों मैं कोशिश करूंगा हर हाल हर सिचुएशन में ग्रैंड लीग विन की जाए, या फिर स्मॉल, स्मॉल लीग तो इजीली क्लीन स्वीप होने वाली है, मिनी ग्रैंड लीग तो मेरा टारगेट है विनिंग करना ही करना इस मैच में। अगर आप भी विनिंग करना चाहते हैं तो पूरी वीडियो देखिएगा, कौन कौन ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी है, किस खिलाड़ी को हम ड्रॉप करने का रिस्क ले रहे हैं, किस खिलाड़ी को हम अपनी टीम में रिस्क ले रहे हैं, किन किन सिचुएशन में किस किस को कैप्टन किया जा सकता है, रोहित शर्मा को कब कैप्टन करना है, विराट कोहली को कब कैप्टन करना है और बॉलर्स को कब सीवीसी करना है, ये सारी बातें वीडियो में करने वाले हैं। Head to head records, venue records, उसके बाद लो सिलेक्शन को भी टीम में ट्राई करेंगे, यूनिक कैप्टन वाइस कैप्टन भी मैं अपनी टीम में रखकर चलूंगा। और मेरी पहले अब भी बता देता हूं, मेरी कोशिश रहेगी कि इस मैच में मिनी ग्रैंड लीग में फर्स्ट रैंक लाने की, और कोशिश रहेगी मेगा ग्रैंड लीग में भी फर्स्ट रैंक लाने की, लेकिन मेगा ग्रैंड लीग में थोड़ा मुश्किल है, लेकिन मिनी जीएल में इजीली हम क्लीन स्वीप कर सकते हैं। तो काफी अच्छा मैचेज है, तो इसलिए इस मैच को हम कवर करने वाले हैं। उसके साथ साथ दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि भाइयों आप लोग वीडियो को लाइक करते हो, आपका प्यार मिलता है, आपका समर्थन मिलता है, आपके साथ प्रेडिक्शन करते हैं, आपके साथ टीम बनाते हैं, तो काफी अच्छा लगता है। तो इसलिए एक लाइक भी कर दीजिएगा। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। और दोस्तों फाइनल टीम के लिए हमारे न्यू टेलीग्राम चैनल से आपको जुड़ जाना है, जिसका लिंक सिर्फ और सिर्फ आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट्स में मिलेगा, तो उसी लिंक से ज्वाइन होना है। अब दोस्तों बात करते हैं आज के मैच की। फर्स्ट टेस्ट मैच है इंडिया वर्सेस न्यूजीलैंड के बीच, जो कि 16 अक्टूबर को सुबह नौ बजकर तीस मिनट पर खेला जाएगा, यानी कि सुबह मैच खेला जाएगा। तो अभी आप अपनी टीम बना लोगे, प्रेडिक्शन कर लोगे तो काफी अच्छा रहने वाला है। फिर तो सुबह काम हो जाते हैं, कोई नौकरी पे जाएगा, कोई ड्यूटी पे जाएगा, कोई कुछ करेगा, तो इसलिए सबसे पहले वीडियो देखो, सबसे पहले प्रेडिक्शन करो और टाइम से सोच समझकर टीम बन जाएगी, तो विनिंग करने के ज्यादातर चांसेस होने वाले हैं। मैच खेला जाएगा दोस्तों एम चिन्नास्वामी स्टेडियम बेंगलुरु में। तो बेंगलुरु की पिच रिपोर्ट्स कैसी रहने वाली है, सबसे पहले पिच की बात करें ना, बेंगलुरु बेंगलुरु चिन्नास्वामी स्टेडियम की पिच रिपोर्ट्स बैटिंग को शूट करती है। यहां पर बॉल सीधी बल्ले पर आती है, ज्यादा बड़ा ग्राउंड भी नहीं है जिसके कारण अच्छा खासा स्कोर्स बनता है, आउटफील्ड भी तेज होता है, सबसे ज्यादा एडवांटेज इस पर मिलता है बैट्समैन को। उसके बाद स्टार्टिंग में मूवमेंट रहता है, स्टार्टिंग में यहां पर पेसर्स को मदद मिलती है, लेकिन जैसे जैसे मैच चलता रहेगा पिच स्लो होती रहेगी, पिच टूटती रहेगी, फिर यहां पर जमकर स्पिनर्स को विकेट मिलती है। लास्ट के दो दिन तो यहां पर सीधे सीधे स्पिनर्स का ही बोलबाला रहता, पहले तीन दिन बैट्समैन का, फिर स्पिनर्स का, और पहले दो दिन रहेगा यहां पर पेसर्स को ज्यादा विकेट मिलने वाली है। यानी कि जो टीम फर्स्ट बैटिंग करेगी वो अच्छा स्कोर्स कर सकती है।
रिकॉर्ड्स की बात करें तो आप देख सकते हो इस पिच पर जो लास्ट मैच खेला गया था इंडिया वर्सेस श्रीलंका के बीच, इंडिया ने दो सौ बावन रन बनाए, तीन सौ तीन रन बनाए और डिक्लेयर कर दिया। श्रीलंका एक सौ नौ रन पर ऑल आउट होगी और दो सौ आठ रन पर ऑल आउट होगी। पेसर्स को दोस्तों चौदह विकेट मिले और स्पिनर्स की बात करें तो छब्बीस विकेट स्पिनर्स को मिले। उससे पहले जो मैच खेला गया इंडिया ने चार सौ चौहत्तर रन बनाए, डिक्लेयर कर दिया और अफगानिस्तान दो सौ बासठ रन और तीन सौ छत्तीस रन पर ऑल आउट हो गए और इंडिया इजीली विन कर गया। इस मैच में भी पेसर्स को तेरह और स्पिनर्स को पंद्रह विकेट्स मिले। उससे पहले स्पिनर्स को छब्बीस, स्पिनर्स को बारह, यानी कि ज्यादातर सबसे ज्यादा एडवांटेज रहने वाला बैट्समैन को, उसके बाद रहेगा स्पिनर्स को, उसके बाद रहेगा पेसर्स को। यानी कि पेसर्स हम अपनी टीम में सिर्फ उन्हीं को लेकर चल सकते हैं जो विकेट टेकिंग नेचर्स के गेंदबाज है, जैसे टिम साउथी हो गए, जसप्रीत बुमराह हो गए, ये दो ही अच्छे बात करें बॉलर्स ऑप्शन में है, तो बॉलर्स तो हम दो ही पेसर्स को लेकर चलना चाहेंगे। अब हमारी टीम का स्ट्रक्चर क्या रहेगा, देखो दोस्तों विकेट कीपर में तीन ऑप्शन है अच्छे लेने वाले हैं तो चार, लेकिन तीन बहुत अच्छे हैं। राहुल और डी कॉनवे भी अच्छे ऑप्शन है। ऋषभ पंत विकेट कीपिंग से पॉइंट दे रहे हैं, तो इसलिए फिलहाल के लिए मैं एक विकेट कीपर को अपनी टीम में रखूंगा। अगर मैं विराट कोहली या रोहित शर्मा में से किसी को ड्रॉप कर रहा हूं तब मैं दो विकेट कीपर के साथ जाऊंगा, नहीं तो एक ही विकेट कीपर मैं लेकर चलूंगा। ऋषभ पंत अच्छे पिक है। अगर न्यूजीलैंड की तरफ से भी मैं डी कॉनवे को ट्राई कर रहा हूं, उस सिचुएशन में भी दो विकेट कीपर लिए जा सकते हैं। फिलहाल के लिए एक विकेट कीपर, तीन बैट्समैन, चाहो तो आप दो बैट्समैन भी रख सकते हो, दो बैट्समैन भी काफी अच्छे होने वाले हैं। बाकी चार ऑलराउंडर और तीन बॉलर्स, ये हमारी टीम का आज के मैच में स्ट्रक्चर हो सकता है। अब बात करते हैं दोस्तों हेड टू हेड रिकॉर्ड्स की। दोनों टीमों के बीच काफी मैचेस खेले जा चुके हैं, बासठ मैचेस खेले जा चुके हैं, जिसमें से तेरह मैच न्यूजीलैंड ने और बाईस मैच इंडिया ने और सत्ताईस नोट रिजल्ट रहे हैं। सीधे सीधे बात करें तो इंडिया काफी स्ट्रॉन्ग टीम है। लास्ट के सारे मैच इंडिया विन करके आ रही है। अगर बात करें तो हालिया दिनों में बांग्लादेश को हरा कर आ रही है, काफी अच्छी टीम है। और न्यूजीलैंड की बात करें तो ये अपने जो लास्ट मैच है ना, ये हार करा रही है। किससे? ये लास्ट मैच श्रीलंका से हार करा रही है। दोनों दो मैच थे, दोनों मैचों में सीरीज हुई है। तो हालिया परफॉर्मेंस इंडिया की काफी अच्छी है। इंडिया ने अपने हर मैच विन किए हैं। ये इंडिया का है और ये न्यूजीलैंड का एडिटर ने मिस्टेक कर दिया। यानी कि सीधे सीधे बात करें तो इंडिया स्ट्रॉन्ग टीम है और इंडिया के फेवर में हमको टीम बनानी है। इंडिया के ही ज्यादा खिलाड़ी लेकर चले हैं, तो इंडिया के सात खिलाड़ी बेस्ट पिक लग रहे हैं और चार खिलाड़ी लग रहे हैं पिक न्यूजीलैंड के काफी अच्छे। ये टीम का स्ट्रक्चर काफी अच्छा रहने वाला एज ए टेस्ट मैच में, क्योंकि वीक टीम और स्ट्रॉन्ग टीम है। फिलहाल मैं न्यूजीलैंड को वीक टीम ही मान रहा हूं, जो श्रीलंका से भी हार करा रही है और टेस्ट में तो इंडिया सबसे नंबर वन टीम है, तो इसको तो आसानी से हराने वाली है। तो इसलिए सात चार का कॉम्बिनेशन बेस्ट रहने वाला। अब बात करते हैं दोस्तों इंडिया की Playing XI की।
रोहित शर्मा और यशस्वी जायसवाल ओपनिंग करते हुए नजर आएंगे। तीन नंबर पर शुभमन गिल, चार नंबर पर विराट कोहली, पांच नंबर पर ऋषभ पंत, छह नंबर पर लोकेश राहुल, रविंद्र जडेजा, रविचंद्रन अश्विन, आकाशदीप को डेब्यू किया जा सकता है टेस्ट में, जसप्रीत बुमराह और मोहम्मद सिराज। ये इंडिया की Playing XI है। अब इसमें दो चेंजेस बताए जा रहे हैं। एक तो जहां पर टीम इंडिया को फैसला लेना, वो लोकेश राहुल को अपनी टीम में लेगी या सरफराज खान को मौका देगी। एक तो ये चेंजेस बताया जा रहा जो हो सकता है, बाकी सेम Playing XI रहने वाली है। एक चेंजेस दोस्तों, इन तीन पेसर्स में से किसी एक को रेस्ट दिया जा सकता है, उनकी जगह पर कुलदीप यादव, कुलदीप यादव कंफर्म खेलते हुए दिखाई देने वाले हैं। हो सकता है टीम जसप्रीत बुमराह को भी आराम दे दे, क्योंकि ये बात सामने आई है कि जसप्रीत बुमराह को भी आराम दिया जा सकता है या मोहम्मद सिराज को भी आराम दिया जा सकता है। अगर ये दोनों खेलते हैं फिर आकाशदीप को डेब्यू ना करवाकर कुलदीप यादव को खिलाया जाएगा। यानी कि इन तीनों में से एक पक्का बाहर जाएगा, जिसकी जगह पर कुलदीप यादव आपको खेलता हुआ दिखाई देगा। चांसेस रहने वाले मोहम्मद सिराज की, मोहम्मद सिराज की बाहर जाएंगे और कुलदीप यादव आ सकता, लेकिन टीम बताया जा रहा कि जसप्रीत बुमराह को भी रेस्ट दे सकती है, आराम दे सकते हैं। उस सिचुएशन में कुलदीप यादव आपको इनकी जगह पर खेलते हुए दिखाई देगा। कुलदीप यादव कंफर्म Playing XI में आने वाले हैं। अब लोकेश राहुल और सरफराज खान की बात करें तो टीम लोकेश राहुल को ही खिलाने वाली है, लेकिन ऑप्शन में ये भी रहने वाले हैं। यही दो चेंजेस है, सरफराज खान और कुलदीप यादव, ये खेल सकते हैं, जिसमें से कुलदीप यादव के 100% चांसेस बताए जा रहे हैं और लोकेश राहुल और सरफराज खान में से लोकेश राहुल के ज्यादातर चांसेस बताए जा रहे हैं। बॉलिंग की बात करें तो इंडिया के पास यही पांचों मेन बॉलर्स हैं जो अच्छे खासे बॉलिंग करने वाले हैं। सबसे ज्यादा ओवर बॉलिंग करेंगे अश्विन, उसके बाद कुलदीप यादव खेलते तो वो अच्छे खासे बॉलिंग करेंगे, फिर जडेजा, फिर बुमराह, सिराज और आकाशदीप, ये इनके Playing XI रहने, रहने वाली है बॉलर्स में। अब मैं यहां से सात खिलाड़ी लेकर चलूंगा। इंडिया की तरफ से ये चार बैट्समैन हैं, चार में से मैं किन्हीं दो को अपनी टीम में रखूंगा, एक हाई सिलेक्शन को मैं ड्रॉप भी करूंगा, उसमें रोहित शर्मा हो सकते हैं, उसमें जायसवाल हो सकते हैं, उसमें विराट कोहली हो सकते हैं। गिल का तो सिलेक्शन कम है, यानी कि दो बैट्समैन लेकर चलूंगा और एक हाई सिलेक्शन को मैं ड्रॉप करूंगा, एक लो सिलेक्शन को ड्रॉप करूंगा। उसके बाद विकेट कीपर में देखते हैं पंत को ले या राहुल को ले, बाकी जडेजा, अश्विन, बुमराह ये कंफर्म रहने वाले हैं। अब दोस्तों बात करते हैं किस खिलाड़ी की रिसेंट फॉर्म कैसी चल रही है और किसको मैं कंफर्म लेने वाला हूं। रोहित शर्मा रिसेंट फॉर्म बांग्लादेश के खिलाफ ज्यादा अच्छी परफॉर्मेंस नहीं रही थी, लेकिन सिलेक्शन 54% रह चुका। उससे पहले 103 रन बनाए थे एक मैच में, फिर यहां पर 55 run, 131 run. Head to head की बात करें तो न्यूजीलैंड के खिलाफ तिरपन का एवरेज है, वेन्यू पर 31 का एवरेज है और टेस्ट में 44 का एवरेज है। रोहित शर्मा अच्छे पिक करेंगे हालिया दिनों में जिस तरह का ये क्रिकेट खेले ना, टी ट्वेंटी की तरह TestMatch खेल रहे हैं, तो कभी भी डेढ़ सौ प्लस का स्कोर कर सकते हैं। आज के मैच में इंडिया की तरफ से दो खिलाड़ी ऐसे हैं जिनमें से एक डेढ़ सौ से प्लस का स्कोर करने वाला, अगर इंडिया फर्स्ट बैटिंग करता तो ये कंफर्म है, जिसमें से रोहित शर्मा हो सकते हैं। इसीलिए मैं रोहित शर्मा को टीम में लेकर चलूंगा और कैप्टन के अच्छे कंटेंडर हो सकते हैं, ट्राई कर सकते हो फर्स्ट बैटिंग के केस में। फिर बात करते हैं जायसवाल, रिसेंट फॉर्म काफी अच्छी है, टेस्ट में पांचवें स्थान पर चल रहे हैं वर्ल्ड में, अच्छी फॉर्म रहते हैं, मोस्टली टाइम अच्छा स्कोर करते हैं, धुआंधार बैटिंग करते हैं, टेक्निकल बल्लेबाज हैं, लेफ्ट हैंडर बैट्समैन है। रिकॉर्ड्स की बात करें तो हर मैच में स्कोर्स मिलेगा, बहत्तर, इक्यावन, छप्पन, दस, सत्तावन, तिहत्तर, सैंतीस, अस्सी परसेंट सिलेक्शन है। बैट्समैन में सबसे ज्यादा सिलेक्शन किसी का है तो वो यशस्वी जायसवाल है, लेकिन मैं जायसवाल को ड्रॉप करने का रिस्क ले रहा हूं। TestMatch में चौसठ का एवरेज है, सबसे गजब के किसी के आंकड़े है ना तो वो जायसवाल के हैं बैट्समैन में, और मैं इसी को ड्रॉप करने का रिस्क ले रहा हूं। है रिस्क थोड़ा बड़ा है, लेकिन मैंने मन बना लिया कि मैं जायसवाल को ड्रॉप कर रहा हूं। आप चाहो तो जायसवाल को टीम में रख सकते हो, कैप्टन के भी कंटेंडर रहने वाले हैं, टीम में रखो तो रख सकते हो, ड्रॉप करना चाहो तो ड्रॉप कर सकते हो, क्योंकि मैं बीस टीम बनाऊंगा और बीस टीमों में आज के मैच में मिनी जेल विन करने की उम्मीद है, जिसमें से मैं जायसवाल को लगभग छह से दस टीमों में ड्रॉप करूंगा, लगभग आधे टीमों में मैं जायसवाल को ड्रॉप करूंगा। किसी टीम में सीवी सीवी बनेगा, नहीं तो मोस्टली टीमों में मैं जायसवाल को ड्रॉप करने का रिस्क लूंगा, क्योंकि एक बड़े खिलाड़ी को तो ड्रॉप करके चलना ही होगा। हालांकि डबल अपॉर्चुनिटी इनके पास, क्योंकि दो बार बैटिंग आएगी TestMatch में, एक मैच में भी सौ रन बना गए तो फिर तो जेल की टीम में आ जाएंगे, तो रिस्क बड़ा है, लेकिन मैं लेने वाला हूं, आप चाहो तो लेकर चल सकते हो। फिर बात करते हैं शुभमन गिल, हालिया परफॉर्मेंस ज्यादा अच्छी नहीं रही है, इस मैच में जरूर एक सौ उन्नीस रन बनाए थे, बाकी ठीक ठाक स्कोर्स है, तीस का एवरेज है, सैंतीस का एवरेज है, तो फिलहाल मैं ड्रॉप ही करूंगा शुभमन गिल को। लो सिलेक्शन होने के कारण जेल में आप ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो, फिलहाल मैं जेल में भी ड्रॉप ही कर रहा हूं। विराट कोहली अच्छे पिक रहेंगे, अभी तक बल्ले से बड़ा स्कोर्स नहीं आया है। दोनों टीम इंडिया के जो दिग्गज खिलाड़ी हैं अभी तक परफॉर्मेंस नहीं कर रहे हैं, विराट कोहली और रोहित शर्मा, सैंतालीस रन उनतीस रन, यानी कि ठीक ठाक परफॉर्मेंस है, लेकिन ज्यादा बड़ा स्कोर नहीं आ रहा। हो सकता है आज के मैच में विराट कोहली और रोहित शर्मा में से कोई एक डेढ़ सौ से ज्यादा का स्कोर करेगा। मेरे हिसाब से विराट कोहली के मेरे को ज्यादातर चांसेस लग रहे हैं, लेकिन रोहित शर्मा भी कर सकते हैं, इसलिए इन दोनों में से आप एक को कैप्टन करना अगर इंडिया फर्स्ट बैटिंग करती है। रिकॉर्ड्स काफी अच्छे हैं, छियालीस का एवरेज, तैंतालीस का एवरेज, उनचास का एवरेज, रिसेंट फॉर्म अच्छी है, बैटिंग ऑर्डर ठीक है, यानी कि विराट कोहली रोहित शर्मा दोनों आज के मैच में अच्छे पिक हो सकते हैं। अगर दोनों एक साथ क्रीज पर हैं तो दोनों भी शतक लगा सकते हैं, दोनों कैप्टन वाइस कैप्टन के अच्छे कंटेंडर रहेंगे फर्स्ट बैटिंग के केस में, चाहो तो सेकंड बैटिंग के केस में भी कर सकते हो। फिर बात करते हैं दोस्तों विकेट कीपर में हमारे पास दो ऑप्शन है, ऋषभ पंत, लोकेश राहुल।
ऋषभ पंत लास्ट मैच में फ्लॉप रहे थे, लेकिन पहले मैच में जो बांग्लादेश के खिलाफ था उसमें अच्छा परफॉर्मेंस था और लोकेश राहुल ने अड़सठ रन अच्छे बनाए, उससे पहले सोलह बाईस। लेकिन पेच कहां पर फंसता, विकेट कीपिंग पर। अगर विकेट कीपिंग लोकेश राहुल करते ना तो मैं कंफर्म लोकेश राहुल को अपनी टीम में ट्राई करता, और सच बताऊं तो मैं इसको कैप्टन वाइस कैप्टन भी बना देता, क्योंकि सिलेक्शन 23% ज्यादातर लोग ड्रॉप कर रहे हैं और अच्छी बल्लेबाजी कर जाते हैं, लेकिन विकेट कीपिंग ऋषभ पंत कर रहे हैं और न्यूजीलैंड वीक टीम है अभी फिलहाल की बात करें तो, इसलिए विकेट कीपिंग से 40 पॉइंट से 50 पॉइंट विकेट कीपर को TestMatch में मिल जाते हैं। अगर सामने वीक टीम हो तो 40 से 50 पॉइंट ये विकेट कीपिंग से निकाल लेंगे, प्लस बैटिंग भी अच्छी कर लेते हैं। तो इसीलिए फिलहाल तो टीम में ऋषभ पंत को ही लेकर चलेंगे, लोकेश राहुल को ड्रॉप करेंगे। अगर आप कोहली या टॉप ऑर्डर में से किसी को ड्रॉप कर रहे हो तभी आप लोकेश राहुल को अपनी टीम में जगह बना पाओगे, नहीं तो चांसेस कम दिखाई दे रहे हैं। लेकिन मेरा पूरा हंड्रेड परसेंट मन कर रहा था कि इनको मैं अपनी टीम में लूं और लूंगा भी, ज्यादातर टीमों में लूंगा। लेकिन फिलहाल बात करें सेफ प्रेडिक्शन की तो ऋषभ पंत ही विकेट कीपिंग में ज्यादा अच्छे ऑप्शन है, क्योंकि ये बैटिंग और बॉलिंग दोनों से, बैटिंग और विकेट कीपिंग दोनों से पॉइंट दे सकते हैं, इसीलिए ज्यादा अच्छे तो फिर यहां से बात करें तो ऋषभ पंत ही रहने वाले हैं। फिर बात करते हैं रविंद्र जडेजा और अश्विन, दोनों फिक्स खिलाड़ी हैं और दोनों सबसे ज्यादा सीवीसी के ऑप्शन है। अब बात करें रविंद्र जडेजा की परफॉर्मेंस की, आठ रन चार विकेट, छियासी रन पांच विकेट, पंद्रह रन दो विकेट, लगभग पांच चार या पांच विकेट तो मान ही सकते मिलेंगे, प्लस बैटिंग से पॉइंट दे सकते हैं, रिकॉर्ड्स भी काफी अच्छे हैं। रविचंद्रन अश्विन एक सौ तेरह रन, छह विकेट्स, नौ विकेट्स, छह विकेट्स, यानी कि दोनों की बात करें तो अश्विन ज्यादा टैलेंटेड है, ये बैटिंग से भी पॉइंट दे सकते हैं और बॉलिंग से भी विकेट्स निकालने वाले हैं। तो सीधे सीधे बात करें सबसे अच्छा कैप्टन कोई है तो वो अश्विन ही है। लेकिन अश्विन को मैं कैप्टन करूंगा अगर टीम इंडिया पहले बॉलिंग कर रहा है, टीम इंडिया फर्स्ट बैटिंग कर रहा तो मैं विराट कोहली और रोहित शर्मा में से कैप्टन करने वाला हूं। अश्विन अच्छे पिक है, कैप्टन के कंटेंडर जरूर रहेंगे, वाइस कैप्टन के कंटेंडर रहेंगे, जडेजा भी सीवीसी के ऑप्शन है, लेकिन मैं कैप्टन वाइस कैप्टन बनाऊंगा तो अश्विन, कोहली और रोहित शर्मा में से। तो इसलिए फिलहाल मैं जडेजा को एज ए फिक्स खिलाड़ी अपनी टीम में रख रहा हूं, इनको सीवीसी ना करने का रिस्क ले रहा हूं, टीम में रखना पड़ेगा क्योंकि बैटिंग और बॉलिंग दोनों से पॉइंट देने वाले हैं। फिर बात करते हैं आकाशदीप, ज्यादा अच्छे पिक नहीं रहने वाले हैं, डेब्यू करेंगे, पिच पर स्पिनर्स का इंपॉर्टेंट गेम होने वाला और स्पिनर्स में अश्विन हो गए, जडेजा हो गए, तो इनकी जगह नहीं बन पाएगी। फिर बात करते हैं जसप्रीत बुमराह, खेलते हैं तो इनको तो फिर लेकर चलना ही है, छह से सात विकेट तो ये निकालने वाले ही वाले हैं। ये भी एक अच्छे वाइस कैप्टन के ऑप्शन है, सेफ ऑप्शन है, जो कि पांच से छह विकेट तो निकाल कर देने ही देने वाले हैं। छह विकेट, पांच विकेट, रिसेंट फॉर्म अच्छी है तो बुमराह अच्छे पिक करेंगे। फिर बात करते हैं दोस्तों मोहम्मद सिराज, मोहम्मद सिराज अच्छे पिक करेंगे। देखो मोहम्मद सिराज बाहर जाता है तो कुलदीप यादव आएंगे, वो मस्ट पिक रहेंगे। बंडल में विकेट्स निकालने वाले कुलदीप यादव, सात से आठ विकेट्स। फिर बात करें अगर टीम बुमराह को रेस्ट देती है फिर मैं सिराज और कुलदीप यादव को रखूंगा, यानी कि कुलदीप यादव का आना तय है तो कुलदीप यादव को टीम में रखूंगा, उनकी जगह पर सिराज या जसप्रीत बुमराह में से जो बाहर जाएगा उसको हम ड्रॉप कर देंगे। अब बात करते हैं दोस्तों न्यूजीलैंड की Playing XI की। Tom Latham, Devon Conway opening करेंगे, रचिन रविंद्रा, केन विलियमसन नहीं खेल रहे हैं कमर में खिंचाव के कारण, Daryl Mitchell, Tom Blundell, Glenn Phillips, Mitchell Santner, Michael Bracewell, Ajaz Patel, Matt Henry और ओ'रूर्की। मैट हेनरी के ज्यादातर चांसेस है। फिर बात करें टीम साउथी, ये इनकी Playing XI है। अब इस टीम के पास बॉलिंग ऑप्शन काफी ज्यादा है, तो बात करें ना बॉलिंग में रचिन रविंद्रा बॉलिंग ऑप्शन है, ड्रायल मिचेल हो गए, Glenn Phillips, Santner, Bracewell, Ajaz Patel, Matt Henry, team Southee, आठ बॉलिंग ऑप्शन है। तो मेन बॉलर्स कौन रहने वाले हैं? मेन बॉलर्स में साउथी हो गए, मेन बॉलर्स में मैट हेनरी हो गए, अयाज पटेल, मिचेल सेंटनर, ये चार ज्यादातर बॉलिंग करते हुए दिखाई देंगे। उसके बाद बात करें तो टीम ग्लेन फिलिप्स को यूज करेगी ज्यादातर बॉलिंग के लिए। उसके बाद बात करें तो टीम यूज करेगी रचिन रविंद्रा को, उसके बाद माइकल ब्रेसवेल को। ड्रायल मिचेल के कम चांसेस हैं तो बॉलिंग ऑप्शन में, लेकिन दो ओवर, एक ओवर, चार ओवर के आसपास कर जाएंगे, तो ज्यादा बॉलिंग ऑप्शन की उम्मीद नहीं है। अब यहां से हम किस खिलाड़ी को लेकर चल सकते हैं? टॉम ब्लंडेल बैट्समैन में अच्छे ऑप्शन है, सिलेक्शन सत्रह परसेंट है, ट्रम्प खिलाड़ी हो सकते हैं। अब ज्यादातर ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी आपको न्यूजीलैंड की तरफ से ही मिलेंगे। रिसेंट फॉर्म ठीक ठाक है, ज्यादा अच्छी नहीं है, लास्ट मैच में फ्लॉप रहे थे, उससे पहले सत्तर, अट्ठाईस, अड़तीस, तिरासी। फिर बात करें दोस्तों रिकॉर्ड्स बत्तीस का इंडिया के खिलाफ, थर्टी नाइन का टेस्ट में है, बहुत अच्छे रिकॉर्ड्स नहीं है। डिवोन कॉनवे अच्छे हैं, ओडीआई के, टी ट्वेंटी के अच्छे खिलाड़ी, लेकिन अभी तक बात करें ना TestMatch में बड़ा स्कोर नहीं कर पाए हैं। विकेट कीपिंग शायद टॉम ब्लंडल करेंगे, अगर ये विकेट कीपिंग करते देखते हैं कि फाइनल में पता चलता है कि डी कॉनवे से विकेट कीपिंग कराई जा रही है तो ये फिर मस्ट पिक हो जाएंगे, क्योंकि तीस पॉइंट्स बीस पॉइंट्स तो ये भी विकेट कीपिंग से निकालेंगे, प्लस बैटिंग से पॉइंट्स दे सकते हैं। सिलेक्शन उनतीस परसेंट है, ये ज्यादा अच्छे पिक दिखाई दे रहे हैं दोनों में से अगर बात करें तो। आप चाहो तो डी कॉनवे को ट्राई कर सकते हो, ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी हो सकते हैं। फिर बात करते हैं रचिन रविंद्रा, बैटिंग और बॉलिंग दोनों से पॉइंट्स देंगे, अच्छे पिक रहेंगे, एक दो विकेट्स मिल सकता है, प्लस रन भी बना सकते हैं, तो अच्छे पिक है, आराम से लेकर चल सकते हो, सिलेक्शन भी ज्यादा। फिर बात करते हैं ड्रायल मिचेल, ज्यादा अच्छे पिक नहीं रहेंगे, बॉलिंग नहीं है तो ड्रॉप करके चलेंगे। रचिन रविंद्रा अच्छे पिक दिखाई दे रहे हैं, ड्रायल मिचेल को मैं ड्रॉप करूंगा। फिर बात करते हैं टॉम ब्लंडल, ज्यादा अच्छे पिक ये भी नहीं रहेंगे, विकेट कीपर में पहले ही कंफ्यूजन है, हम डी कॉनवे को लें या राहुल को लें या पंत को लें, तो इनकी तो जगह ही नहीं बन पाएगी। ग्लेन फिलिप्स अच्छे पिक करेंगे, बेस्ट पिक करेंगे, ट्रंप कार्ड खिलाड़ी रहेंगे। रिसेंट फॉर्म अठहत्तर रन तीन विकेट, उनचास रन चार रन दो विकेट, यानी कि बैटिंग भी करेंगे और बॉलिंग भी करेंगे, तो अच्छे पिक हैं। ग्लेन फिलिप्स पॉइंट्स देने वाले हैं, तो इसलिए इनको तो टीम में रखेंगे ही रखेंगे। सिलेक्शन भी ज्यादा नहीं है, तो अच्छी बात है, इनको रखकर चलेंगे। फिर बात करते हैं मिचेल सेंटनर, इनका भी सिलेक्शन काफी कम है। अब मैं मिचेल सेंटनर को टीम में रखूंगा क्योंकि ये बंदा बैटिंग और बॉलिंग दोनों से पॉइंट देगा। हालिया दिनों में विकेट तो नहीं मिला इनको, लेकिन इंडिया के खिलाफ स्पिनर्स को इनको विकेट्स मिलने के चांसेस है। आप देख सकते हो छह मैचों में दस विकेट्स है और चौवन विकेट्स अट्ठाईस मैचों में है और बैटिंग का भी सत्ताईस का एवरेज है, तो ठीक ठाक पिक हो सकते हैं। ये भी ट्रंप कार्ड खिलाड़ी रहेंगे। मैं मिचेल सेंटनर को भी अपनी टीम में रखकर चलूंगा। माइकल ब्रेसवेल एक आधी जेल में ट्राई करना हो तो कर सकते हो, नहीं तो फिलहाल मिचेल सेंटनर हो गए, ग्लेन फिलिप्स हो गए, तो ब्रेसवेल की टीम में जगह नहीं बन पाएगी। Ayaz Patel wicket taking nature के गेंदबाज, लेकिन इनको फिलहाल अब एक ही कंफ्यूजन था कि मैं मिचेल सेंटनर को टीम में रखूं या अयाज पटेल को टीम में रखूं, तो मैंने मिचेल सेंटनर को अपनी टीम में रखा हुआ। अगर आप चाहो तो अयाज पटेल को भी अपनी टीम में रख सकते हो। और और की ज्यादा अच्छे पिक नहीं रहेंगे, आराम से ड्रॉप कर सकते हैं। टीम साउथी ये अच्छे पिक हो सकते हैं क्योंकि न्यूजीलैंड वीक टीम है और इनकी बैटिंग आती है और ये बैटिंग अच्छी खासी कर लेते हैं। अब ऐसा दिखेगा हमको, हो सकता है कि ये चालीस से पचास रन बना गए, तो इसलिए ये उस सिचुएशन में अच्छे पिक हो गए। हालांकि है भी विकेट टेकिंग नेचर के गेंदबाज, इक्कीस मैचों में बावन विकेट है, तो अच्छे पिक करेंगे, लेकर चल सकते हैं। मैट हेनरी काफी अच्छे पिक नहीं रहेंगे और मैट हेनरी और और के में से कोई एक खेलेगा, तो फिलहाल हम यहाँ से टीम साउथी को अपनी टीम में लेकर चलेंगे। अब बात करते हैं दोस्तों हमारी फाइनल टीम की। विकेट कीपर में पंत अच्छे ऑप्शन है, बैट्समैन मैंने सिर्फ दो ही रखे हुए हैं, रोहित शर्मा और विराट कोहली। पांच ऑलराउंडर रखे हैं, Jadeja, Ashwin, Rachin Ravindra, Mitchell Santner, Glenn Phillips. तीन बॉलर्स रखे हैं, जसप्रीत बुमराह, टीम साउथी और कुलदीप यादव के खेलने के चांसेस है, तो मैंने कुलदीप यादव को रख लिया। इनके अलावा मैं दो खिलाड़ियों को रख सकता हूं, राहुल को, लोकेश राहुल अच्छे पिक हो सकते हैं और दूसरे हो सकते हैं डिवोन कॉनवे। कॉनवे ये दो और खिलाड़ी हैं जिनके ऊपर मैं इनको अपनी टीम में लेना चाहूंगा, जो कि एक अच्छे पिक हो सकते हैं। अब दोस्तों कैप्टन वाइस कैप्टन आज के मैच में किसको बनाए, उससे पहले आज के गिवअवे का क्वेश्चन, अश्विन कितनी विकेट निकालेंगे, कितने फैंटेसी पॉइंट्स देंगे और कितने रन बनाएंगे। ये TestMatch है, डबल इनिंग्स है, तो डबल गिवअवे रहने वाला, यानी कि एक लाख रुपए का गिवअवे है, जिसका आंसर ठीक होगा कि अश्विन कितने रन बनाएंगे, कितने विकेट्स निकालेंगे और कितने फैंटेसी पॉइंट्स देने वाले हैं। अब बात करते हैं कैप्टन वाइस कैप्टन की। कैप्टन वाइस कैप्टन आज बनेगा बैटिंग के हिसाब से। अगर टीम इंडिया फर्स्ट बैटिंग करती है तो मैं यूनिक कैप्टन के साथ जाऊंगा।
कोहली और रोहित शर्मा के साथ। इनमें से मैं किसी एक को कैप्टन बनाऊंगा और फिर वाइस कैप्टन बनाऊंगा मैं अश्विन को। अगर टीम इंडिया फर्स्ट बॉलिंग कर रहा तो मैं कैप्टन बना सकता हूं अश्विन को, फिर रोहित और कोहली में से किसी को बना सकता हूं। फर्स्ट बॉलिंग के केस में बुमराह भी अच्छे वीसी के ऑप्शन है। तो यही चार जो ऑप्शन है। और यूनिक की बात करें ना, फर्स्ट बैटिंग के केस में फिर पिच स्लो होगी, स्पिनर्स को विकेट्स मिलेगी, तो कुलदीप यादव भी आज सात से आठ विकेट्स निकाल सकते हैं। यही चार मेरे कैप्टन वाइस कैप्टन के ऑप्शन है, रोहित शर्मा, विराट कोहली, अश्विन, बुमराह और कुलदीप यादव। मैं जडेजा को एज ए सीवीसी नहीं रख रहा हूं। ये पांच है। फर्स्ट बैटिंग के केस में ये दो अच्छे रहेंगे, बॉलिंग के केस में अश्विन, बुमराह और कुलदीप यादव अच्छे रहेंगे। बाकी जो मेरे चार से पांच जेल कॉम्बिनेशन रहेंगे वो मैं आपको टेलीग्राम पर भेज दूंगा टॉस के बाद, फाइनल Playing XI के बाद। तो फाइनल टीम के लिए टेलीग्राम से जुड़ जाना, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, पिन कमेंट्स में लिंक मिल जाएगा और फाइनल स्मॉल लीग टीम भी हमको आपको टेलीग्राम पर ही मिलेगी। अब दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो दोस्तों फिर मिलते हैं टेलीग्राम पर। नमस्कार।